हेलो स्टूडेंट्स, अगर आप बीएससी एग्रीकल्चर के सभी सब्जेक्ट्स के हिंदी व इंग्लिश में नोट्स लिखित में चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक वेबसाइट पर जाना होगा। इसके लिए आपको गूगल में सर्च करना होगा प्लांट ब्रीडिंग 2010, जिसमें कोई भी स्पेस आपको नहीं रखना है। तो हम लोग सर्च करते हैं प्लांट ब्रीडिंग 2010 और उसके बाद आपको एंटर दबाना है। जैसे ही आप एंटर पर क्लिक करते हो तो आपको सबसे ऊपर की तरफ एक लिंक दिखाई देगा साइंस एंड एग्रीकल्चर बॉटनी के नाम से। ठीक है, ये वेबसाइट कौन सी है? Plant breeding two thousand ten dot blogspot dot com. तो इस लिंक को आपको ओपन करना है, तो हम लोग इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप लिंक के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको एक साइंस एंड एग्रीकल्चर बॉटनी के नाम से वेबसाइट ओपन हुई दिखाई देगी। इसमें आपको लेफ्ट कॉर्नर पर साइड बार पर क्लिक करना है और जैसे ही साइड बार पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर अलग-अलग सब्जेक्ट्स के जो लिंक्स हैं वो मिल जाएंगे और इसके साथ-साथ जो ओल्ड पेपर्स के लिंक्स हैं वो भी आपको यहाँ पर आसानी से मिल जाएंगे, जिनके ऊपर क्लिक करके आप नोट्स तक पहुँच सकते हो। जो सब्जेक्ट्स यहाँ पर मेंशन नहीं हैं वो आने वाले टाइम में यहाँ पर ऐड कर दिए जाएंगे। क्रॉप इंप्रूवमेंट का नेक्स्ट लेक्चर है लेंटिल क्रॉप इंप्रूवमेंट, मंसूर फसल उन्नयन। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन या परिचय की बात करें तो इसका सामान्य नाम या कॉमन नेम है मंसूर, या इसको इंग्लिश में बोलते हैं लेंटिल। वनस्पतिक नाम या बॉटनिकल नेम इसका है लेंस क्यूलिनेरिस या लेंस एस्कुलेंटा। ये दोनों ही नाम जो हैं वो इसके सही माने जाते हैं। कुल या फैमिली इसकी लेगुमिनोसी है, जिसको फैबेसी भी कहा जाता है। उपकुल या सब फैमिली की बात करें तो इसको बोलते हैं पेपिलियोनेसी। गुणसूत्र संख्या या क्रोमोसोम नंबर आपसे पूछ सकते हैं तो two N is equal to two X is equal to fourteen, चौदह गुणसूत्र होते हैं इसमें और ये डिप्लॉइड स्पीसीज या जाति है। उसके बाद जातियां या स्पीसीज की बात करें तो मंसूर के अंदर कुल पांच स्पीसीज या जातियां होती हैं। इनमें से केवल एक ही जाति ऐसी है जो कि कृषि या कल्टीवेटेड होती है, जिसकी फार्मिंग करते हैं किसान, और चार जातियां या स्पीसीज ऐसी हैं जो कि जंगली या वाइल्ड होती हैं। तो इस टेबल के अंदर दे रखा है अभी। सबसे पहले लेंस क्यूलिनेरिस या जिसको लेंस एस्कुलेंटा भी कहा जाता है, ये एनुअल या एक वर्षीय होती है, यानी एक वर्ष के अंदर अंदर इसका जो जीवन चक्र है वो कंप्लीट हो जाता है। स्वभाव या हैबिट की बात करें तो ये कृषि या कल्टीवेटेड है, तो इसकी कृषि जो है वो की जाती है किसानों के द्वारा। इसके अलावा चार जातियाँ इसकी जंगली हैं या वाइल्ड हैं, जो कि एक वर्षीय या एनुअल ही होती हैं, यानी कि एक वर्ष के अंदर अंदर ही इनका जो लाइफ साइकिल है या जीवन चक्र है वो कंप्लीट हो जाता है। तो इन चारों के नाम आपको ध्यान में रखने हैं। Lens momberti, Lens nigricans, Lens ervoides और लेंस ओरिएंटेलिस। उसके बाद कृषि जाति या कल्टीवेटेड स्पीसीज लेंस क्यूलिनेरिस जो होती है, इसको आगे दो सब स्पीसीज के अंदर या उपजातियों के अंदर डिवाइड किया गया है। एक तो है माइक्रोस्पर्मा और दूसरा है मैक्रोस्पर्मा। माइक्रोस्पर्मा जैसे कि नाम से पता चल रहा है, माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल या छोटा, स्पर्मा का मतलब यहाँ पे सीड या बीज से है। तो इसके पॉड व बीज जो हैं वो छोटे होते हैं, स्मॉल साइज के होते हैं, और बीजों का जो व्यास है या डायमीटर है वो तीन से छः एम एम या मिलीमीटर होता है। इसे मसूरी के नाम से भी जाना जाता है, तो ये काफ़ी फेमस है। दूसरा है मैक्रोस्पर्मा। मैक्रो का मतलब होता है बड़ा या लार्ज, और स्पर्मा का मतलब यहाँ पे सीड या बीज से है। तो इसके जो पॉड हैं और साथ में जो बीज होते हैं इसके वो बड़े या लार्ज साइज के होते हैं, बोल्ड होते हैं, और इनके बीजों का जो व्यास है या डायमीटर है वो डबल होता है या डबल से भी ज़्यादा होता है माइक्रोस्पर्मा की तुलना में। तो छः से नौ मिलीमीटर इनका व्यास देखा गया है। इसको पॉपुलरली हम लोग मसूर या मलका मसूर के नाम से भी जाना जाता है। तो उसके बाद उत्पत्ति केंद्र या सेंटर ऑफ ओरिजिन की अगर अपने बात करें तो मंसूर की जो उत्पत्ति है या इसकी जो ओरिजिन है वो नियर ईस्ट में मानी जाती है। तो नियर ईस्ट को इसका उत्पत्ति केंद्र या सेंटर ऑफ ओरिजिन मानते हैं। नियर ईस्ट में कौन कौन सी कंट्रीज को सम्मिलित किया जाता है भाई? इसमें उत्तरी इसराइल, सीरिया, दक्षिणी टर्की, दक्षिणी इराक व पश्चिमी ईरान जो है इनको सम्मिलित किया जाता है। अब जो लेंस क्यूलिनेरिस है यानी कि जो कृषि जाति है उसकी उत्पत्ति एक जंगली जाति से हुई है और उसका नाम क्या है अभी? लेंस ओरिएंटेलिस। तो लेंस ओरिएंटेलिस नाम की जंगली जाति से मंसूर यानी लेंटिल की जो कल्टीवेटेड स्पीसीज है या कृषि जाति है लेंस क्यूलिनेरिस, उसकी उत्पत्ति या ओरिजिन हुआ है। उसके बाद पुष्पीय बायोलॉजी या फ्लोरल बायोलॉजी की बात करें तो मंसूर या लेंटिल के अंदर साइमोस पुष्पक्रम या इन्फ्लोरेसेंस हमें देखने को मिलता है। इसमें सॉलिटरी या एकल पुष्प होता है या फ्लावर होता है जो कि कक्षस्थ होता है। इसका मतलब पुष्प जो है वो पर्ण के कक्ष में पाया जाता है, लीफ के एक्सिस में देखने को मिलता है। ये जो पुष्प है वो कहाँ पे डेवलप होता है? अभी जो तने का निचला भाग होता है या लोअर पार्ट होता है स्टेम का, वहाँ पर ज़मीन के पास में जो पत्तियाँ या लीव्स स्थित होती हैं वहाँ पर उनके कक्ष में या एक्सिस के अंदर फ्लावर जो है वो डबल डेवलप होता है सॉलिटरी या एकल रूप में। तो इस डायग्राम के अंदर आप देख सकते हो भी ये इसका स्टेम या तना है और इस पर ये कंपाउंड लीफ या संयुक्त पर्ण जो है वो लगी हुई है और ये पिन्नेटली कंपाउंड है। इसका मतलब यहाँ पे पर्णक या लीफलेट्स जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे और इस लीफ के एक्सिस से या कक्ष से एक फ्लावर या पुष्प जो है वो विकसित होता है इस प्रकार से। तो ये है अभी साइमोस पुष्पक्रम या एकल पुष्प या सॉलिटरी फ्लावर किसका, लेंटिल या मंसूर का।
उसके बाद फ्लावर के करेक्टर्स की बात कर लेते हैं। तो प्रत्येक जो पुष्प या फ्लावर है वो कैसा होता है? अभी द्विलिंगी या बाइसेक्सुअल होता है। इसका मतलब नर और मादा भाग यानी पुंकेसर व स्त्री केसर या स्टामिन्स एंड जो कार्पल्स होते हैं वो एक ही फ्लावर या पुष्प के अंदर पाए जाते हैं। वृंतीय या स्टॉक पेडिसलेट होता है फ्लावर, एक पेडिसल या स्टॉक की सहायता से जुड़ा हुआ रहता है मदर एक्सिस या मातृअक्ष के साथ। इसके अलावा सममिति की बात करें तो एक व्यास सममिति या जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री जो है वो हमें इसके अंदर देखने को मिलती है। तो इसका मतलब फ्लावर के अंदर केवल एक ही अक्ष या तल ऐसा होता है जहाँ से अगर हम फ्लावर को डिवाइड करें तो वो दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। इसको बोलते हैं जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री या एक व्यास सममिति। इसके अलावा फ्लावर के पार्ट्स की बात करें तो पुष्प जो है उसके अंदर सबसे बाहर की तरफ पाँच हरे रंग के बाह्य दल या सेपल्स होते हैं, ग्रीन कलर के फाइव, जो आपस में जुड़े हुए रहते हैं, यानी कि फ्यूज्ड कंडीशन में होते हैं, तो इसको गैमोसेपलस कंडीशन बोल देते हैं। प्रत्येक पुष्प में अगर हम अंदर की तरफ बात करें तो सफेद से बैंगनी नीले रंग की, ठीक है, white to purple blue colour के फाइव पेटल्स या पाँच दल होते हैं और ये दल जो हैं वो ध्वजीय दल विन्यास प्रदर्शित करते हैं, यानी वैक्सिलरी एस्टिवेशन प्रदर्शित करते हैं। तो इस एस्टिवेशन के अंदर या दल विन्यास के अंदर तीन प्रकार के दल या पेटल्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं। सबसे पहला है ध्वज या वैक्सिलम, जिसको स्टैंडर्ड भी कहा जाता है। ये सबसे बड़ा होता है, लार्ज साइज का होता है और सबसे ऊपर की तरफ पाया जाता है और केवल एक ही होता है। उसके बाद है पक्ष या विंग, ये दो होते हैं, लेटरल साइड में यानी कि पार्श्व की ओर उपस्थित होते हैं और मध्यम आकार के होते हैं, यानी कि मीडियम साइज के ये पेटल्स या दल होते हैं। तीसरा है नौतल, जिसको कील या कैरिना भी कहा जाता है। ये सबसे छोटे होते हैं, संख्या में दो होते हैं और नीचे की तरफ उपस्थित होते हैं। तो इन दलों के अंदर या पेटल्स के अंदर पुंकेसर व स्त्री केसर यानी स्टामेन्स एंड कार्पल्स जो हैं वो एनक्लोज्ड रहते हैं या बंद रहते हैं, ठीक है। और इस स्टेज के अंदर हमेशा स्वपरागण या सेल्फ पोलिनेशन ही होता है और इसको बोला जाता है निमिलित परागण या क्लिस्टोगैमी। तो इस डायग्राम के अंदर आप देख सकते हो भी ये ध्वज या वैक्सिलम है जो कि केवल एक होता है, बड़े आकार का है, लार्ज साइज का। इसके अलावा दो पक्ष या विंग्स होते हैं, ठीक है, जो कि लेटरल साइड में पार्श्व में उपस्थित होते हैं, मीडियम साइज के होते हैं और सबसे नीचे की तरफ सबसे छोटे कील जिसको नौतल या कैरिना भी कहा जाता है, तो ये दो होते हैं संख्या में और इनके अंदर ही पुंकेसर व स्त्रीकेसर बंद रहते हैं। तो ये तितली नुमा दल पेपिलियोनेशियस पेटल्स का पाया जाना इसका लाक्षणिक गुण है या करेक्टरिस्टिक फीचर है। इसके अलावा स्टामेन्स की बात करें तो पुष्प के अंदर 10 पुंकेसर या 10 स्टामेन्स होते हैं जो कि नाइन प्लस वन यानी नौ प्लस एक के दो समूहों या दो ग्रुप्स में पाए जाते हैं और इस कंडीशन को बोलते हैं डाइडेल्फस या द्विसंगी। इसका मतलब पुंकेसर या स्टामेन्स कैसे होते हैं, द्विसंगीय या डाइडेल्फस। तो इस डायग्राम के अंदर आप देख सकते हो द्विसंगीय पुंकेसर या डाइडेल्फस स्टामेन्स शो किए गए हैं। तो इसमें नौ स्टामेन्स या नौ पुंकेसर जो हैं वो एक संघ बनाते हैं जिसको पुंकेसरी संघ या स्टेमिनल क्लस्टर कहा जाता है और एक पुंकेसर जो है वो अकेला रहता है, एकल पुंकेसर या सिंगल स्टामेन इसको बोल देते हैं।
इसके अलावा फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट की बात करें अगर अपने तो प्रत्येक पुष्प के अंदर केवल एक ही कार्पेल या अंडप होती है और इस अंडप या कार्पेल के अंदर दो से तीन बीजांड जो हैं या ओव्यूल्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं, टू टू थ्री। और ये बीजांड जो है वो कौन से बीजांड न्यास या प्लासेंटेशन में पाए जाते हैं? सीमांत बीजांड न्यास या इसको बोल देते हैं मार्जिनल प्लासेंटेशन के अंदर ये देखने को मिलते हैं। उसके बाद फ्लोरल डायग्राम की बात कर लेते हैं हम लोग। तो इसमें सबसे ऊपर की तरफ आपको मातृअक्ष या मदर एक्सिस दिख रहा होगा और सबसे नीचे की तरफ इसमें ब्रैक्ट या सहपत्र होता है एक। इसके बाद फ्लोरल पार्ट्स की बात करें तो इसमें सबसे बाहर की तरफ आपको एक चक्र दिख रहा होगा बाह्य दलों का या सेपल्स का। तो टोटल पाँच सेपल्स होते हैं, ग्रीन कलर के, हरे होते हैं, आपस में जुड़े हुए रहते हैं और इनके चक्र को कहा जाता है कैलिक्स या बाह्य दल पुंज, ठीक है। उसके बाद अंदर की तरफ एक चक्र होता है किसका? दलों का या पेटल्स का, और इसको कहा जाता है कोरोला या दलपुंज। तो इस दलपुंज के अंदर ध्वज या वैक्सिलम सबसे ऊपर की तरफ दिख रहा होगा आपको, सबसे बड़े आकार का होता है। उसके बाद लेटरल साइड में पक्ष या विंग होते हैं दो, और सबसे नीचे की तरफ छोटे आकार के नौतल या कील होते हैं। उसके बाद अंदर की तरफ अपने बात करें तो इसके मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट यानी कि नर जनन भाग होते हैं जिनको पुंकेसर बोल देते हैं। तो ये पुंकेसर या स्टामिन्स दो चक्रों के अंदर होते हैं। बाहरी चक्र में पाँच पुंकेसर होते हैं और अंदर अंदर के चक्र के में भी पाँच पुंकेसर या स्टामिन्स होते हैं। जो अंदर के चक्कर के पाँच पुंकेसर हैं वो जुड़े हुए रहते हैं, जबकि बाहरी चक्कर की बात करें तो उसमें बाहरी चक्कर के अंदर केवल एक पुंकेसर अकेला रहता है, चार पुंकेसर जो हैं वो जुड़े हुए रहते हैं। तो इस प्रकार नाइन प्लस वन की अरेंजमेंट जो है वो बनती है। बिल्कुल सेंटर में चले जाओ आप तो इसमें एक एक ही अंडप या कार्पेल आपको देखने को मिलेगा और इसके अंदर बीजांड या ओव्यूल जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा। और ये बीजांड कहाँ पे लगा हुआ है? मार्जिन पर लगा हुआ है कार्पेल के, और इसको बोलते हैं मार्जिनल प्लासेंटेशन या सीमांत बीजांड न्यास। तो ये है अभी इसका फ्लोरल डायग्राम या पुष्प चित्र। उसके बाद परागण या पॉलिनेशन की बात करें तो नेचुरली या प्राकृतिक रूप से जो मंसूर या लेंटिल की फसल है वो स्वपरागित या सेल्फ पॉलिनेटेड होती है। मंसूर के पुष्पों के अंदर यानी लेंटिल के जो फ्लावर्स हैं उनमें निमिलित परागण यानी क्लिस्टोगैमी पाई जाती है, ठीक है। इसका मतलब क्या है? पुंकेसर व स्त्रीकेसर यानी स्टामेन्स एंड कार्पल्स जो हैं वो दोनों के दोनों पुष्प के अंदर बंद रहते हैं या फ्लावर के अंदर एनक्लोज रहते हैं। इसके लिए इसीलिए इनमें क्या होता है, हंड्रेड परसेंट स्वपरागण या सौ प्रतिशत सेल्फ पॉलिनेशन देखने को मिलता है। फ्लावर या फल की बात करें, फ्रूट या फल की बात करें तो इसके अंदर पॉड या लेग्यूम टाइप का जो फ्रूट है वो पाया जाता है। मंसूर के लेग्यूम के अंदर दो या तीन बीज होते हैं, ठीक है, और ऐसे जो लेग्यूम्स हैं उनको कहा जाता है पॉड।
उसके बाद प्रजनन उद्देश्य या ब्रीडिंग ऑब्जेक्टिव्स की हम लोग बात करेंगे कि हम लोग जो ब्रीडिंग करवाते हैं लेंटिल या मंसूर के अंदर, वो कौन-कौन से उद्देश्यों को पूरा करने के लिए करवाते हैं। तो इनको हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहला रहता है उच्च उपज या हाई यील्ड। तो ज़्यादातर फसलों के अंदर या सभी फसलों के अंदर पहला जो उद्देश्य है वो यही रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा उपज प्राप्त हो। मंसूर में जो उपज या यील्ड है वो कुछ फैक्टर्स के ऊपर या कारकों के ऊपर निर्भर करती है। जैसे सबसे पहला है प्रति पौधा फलियों की संख्या, number of pods per plant. तो जितनी ज़्यादा संख्या में पॉड्स लगेंगे, फल लगेंगे पौधे के ऊपर, उतनी ही ज़्यादा प्रति हेक्टेयर उपज हमें प्राप्त होगी। दूसरा है प्रति फली बीजों की संख्या, number of seeds per pod. एक पॉड के अंदर जितने ज़्यादा से ज़्यादा बीज होंगे उतनी ही ज़्यादा प्रति हेक्टेयर उपज हमें प्राप्त होगी। तीसरा है सौ बीजों का भार या वेट ऑफ हंड्रेड सीड्स। तो जितना ज़्यादा भार होगा बीजों का उतनी ही ज़्यादा प्रति हेक्टेयर उपज हमें प्राप्त होगी। उसके बाद है गुणवत्ता या क्वालिटी जो है, तो क्वालिटी के तीन मेन इसमें करेक्टर्स आते हैं। सबसे पहला है बीज का जो आकार है, तो बड़ा बीज आकार या बोल्ड सीड साइज होना चाहिए, तो ये भी हमारा उद्देश्य रहता है। दूसरा है उच्च प्रोटीन मात्रा या हाई प्रोटीन कंटेंट, तो बीजों के अंदर प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होनी चाहिए। तीसरा है कम समय में पकना, लेस कुकिंग टाइम। तो जब हम पकाते हैं मंसूर को तो वो कम समय में पकना चाहिए, तो ये भी एक गुणवत्ता या क्वालिटी का फीचर है। उसके बाद बात करेंगे रोग रोधिता या डिजीज रेजिस्टेंस की। तो कुछ रोग हैं जो कि मंसूर की फसल को प्रभावित करते हैं, जिससे उसकी उपज कम हो जाती है और जो क्वालिटी या गुणवत्ता है वो भी कम हो जाती है। तो रोगों के प्रति हमें रेजिस्टेंट वैरायटीज़ डेवलप करनी पड़ेंगी। तो कौन-कौन से रोग हैं ये आपको पता होना चाहिए। तो इसमें तीन मेन हैं, फ्यूजेरियम विल्ट, एस्कोफाइटा ब्लाइट और रस्ट। उसके बाद है कीट रोधिता या इंसेक्ट रेजिस्टेंस। तो कुछ इंसेक्ट्स भी हैं जो डैमेज करते हैं या क्षति पहुंचाते हैं मंसूर की फसल को, तो इनके अगेंस्ट भी हमें रेजिस्टेंट वैरायटीज डेवलप करना हमारा उद्देश्य रहता है। तो इन इंसेक्ट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो इसमें आता है पॉड बोरर, कटवर्म और एफिड। उसके बाद विसरण रोधिता या रेजिस्टेंस टू शैटरिंग। तो विसरण की समस्या यहाँ पे जरूर रहती है। जब हार्वेस्टिंग की जाती है या कटाई की जाती है मंसूर की फसल की, तो उस समय क्या होता है, जो बीज हैं वो अपने आप ही पॉड से नीचे गिरने लग जाते हैं, इसको बोल देते हैं विसरण या शैटरिंग। तो अगर ऐसा होगा तो जो किसान है या फार्मर है उसको लॉस होगा क्योंकि उपज कम हो जाएगी। तो इसलिए हमें ऐसी किस्में या मंसूर की ऐसी वैरायटीज़ डेवलप करनी पड़ेंगी जिनमें विसरण न हो या शैटरिंग के प्रति रोधिता या रेजिस्टेंस हो। इसके अलावा सूखा रोधिता या ड्रॉट रेजिस्टेंस। तो अगर शुष्क परिस्थितियां या ड्राई कंडीशंस आ जाती हैं, मान लीजिए इरिगेशन कम दिया जाता है या नहीं मिलता है एक टाइम पर मंसूर की फसल को, तो इससे उपज प्रभावित होती है। तो हमें ऐसी वैरायटीज़ डेवलप करनी पड़ेंगी मंसूर की जो सूखा या ड्रॉट की कंडीशन को सहन कर सकें।
उसके बाद बात करेंगे हम लोग प्रजनन विधियाँ या ब्रीडिंग मेथड्स की। तो कुछ प्रजनन विधियों का उपयोग जो है वो मंसूर के अंदर किया जाता है, जिसमें सबसे पहला आता है वेराइटल हाइब्रिडाइजेशन या किस्मीय संकरण। तो संकरण के पश्चात फिर उसकी हैंडलिंग की जाती है और हैंडलिंग के लिए तीन तरह की मेथड्स या विधियों का उपयोग किया जाता है, जिसमें वंशावली विधि या पेडिग्री मेथड आती है, उसके बाद पुंज विधि यानी बल्क मेथड आती है, उसके बाद आती है एसएसडी विधि या सिंगल सीड डिसेंट मेथड या इसको एकल बीज वंश विधि भी कहा जाता है। इसके अलावा शुद्ध वंशक्रम वर्ण या प्योर लाइन सिलेक्शन का उपयोग भी किया जाता है मंसूर में, और इसके अलावा उत्परिवर्तन प्रजनन या म्यूटेशन ब्रीडिंग का भी यूज़ बहुत किया जा रहा है मंसूर की फ़सलों में नई वेराइटीज़ डेवलप करने के लिए। तो मंसूर की कौन कौन सी किस्में हैं या लेंटिल की कौन कौन सी वेराइटीज़ हैं जो डेवलप की गई हैं डिफरेंट प्रजनन विधियों या ब्रीडिंग मेथड्स के उपयोग से। तो 1970 के दशक में एक प्रोजेक्ट चलाया गया जिसका नाम था A I C P I P. तो इसकी फुल फॉर्म होती है all India coordinated pulse improvement project, ठीक है। तो इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत मंसूर जो है उसकी अनेक किस्में या बहुत सारी इसकी वैरायटीज जो थी वो डेवलप की गई, ठीक है। तो कहाँ कहाँ पर ये वैरायटीज डेवलप की गई थी? तो ये पंतनगर के अंदर आई ए आर आई यानी न्यू दिल्ली के अंदर इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट पर, इसके अलावा पी ए यू यानी पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाना के अंदर आदि जगहों पर मंसूर की जो बहुत सारी वैरायटीज़ हैं या किस्में हैं वो डेवलप की गई थी। तो इन, इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटीज़ हैं जिनके नाम आपको ध्यान में रखने हैं। पंजाब व हरियाणा के लिए चार वैरायटीज़ डेवलप की गई थी, पंत एल चार सौ छः, पंत एल छः सौ उनतालीस, लेंस चार हज़ार छिहत्तर और एल नाइन ट्वेल्व। राजस्थान के लिए एक वैरायटी आपको ध्यान में रखनी है, एल नाइन ट्वेल्व। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय केंद्र या इंटरनेशनल सेंटर जो है वो मंसूर के लिए कौन कौन सा है, तो इसके अंदर एक ही सेंटर आपको ध्यान में रखना है जिसको इकार्डा के नाम से जाना जाता है। तो इकार्डा की फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है अभी। तो international centre for agricultural research in the dry areas, ठीक है। इसकी स्थापना या एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 1976 के अंदर, 1976 में। कहाँ पे हुआ था? एलेप्पो सीरिया के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। इकार्डा जो केंद्र है वो मंसूर के अनुसंधान में यानी लेंटिल जो क्रॉप है उसके रिसर्च के अंदर, अनुसंधान के अंदर सक्रिय रूप से लगा हुआ है। तो एक्टिवली वर्क चल रहा है इकार्डा पर। इस केंद्र पर मंसूर के अतिरिक्त यानी लेंटिल पर तो वर्क चल ही रहा है, लेकिन लेंटिल या मंसूर के अलावा और भी कुछ फसलें हैं जिन पर अनुसंधान कार्य या रिसर्च वर्क चल रहा है। तो इसमें सबसे पहले आता है जौ या बार्ले के ऊपर कार्य चल रहा है। इसके अलावा ड्यूरम वीट जो है, गेहूँ जो है उसके ऊपर कार्य चल रहा है। इसके अलावा फैबा बीन के ऊपर वर्क चल रहा है और काबुली चना या काबुली ग्राम जिसको बोलते हैं उसके ऊपर भी कार्य चल रहा है।
उसके बाद राष्ट्रीय प्रोग्राम या नेशनल प्रोग्राम्स की बात करें तो 1967 उन्नीस में आईसीएआर ने दालों के उन्नयन के लिए, यानी जो पल्सेस होती हैं उनके Improvement के लिए, इम्प्रूव्ड वैरायटीज डेवलप करने के लिए, उन्नत किस्मों को बनाने के लिए एक प्रोजेक्ट की शुरुआत की थी, जिसका नाम क्या है अभी? A I C P I P. इसका नाम पहले भी आ चुका है, दोबारा आ गया है। इसकी फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है तो इसको बोलते हैं all India coordinated pulse improvement project. तो इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत कौन-कौन से भाग आते हैं? तो पंद्रह तो इसमें मुख्य केंद्र हैं या मेन सेंटर्स हैं फिफ्टीन, दस उपकेंद्र हैं यानी टेन जो हैं वो सब सेंटर्स हैं, और इसके अलावा बहुत सारे या अनेक सहायक केंद्र या हेल्पिंग सेंटर्स जो हैं वो बने हुए हैं। 1977 में, 1977 में इस प्रोजेक्ट को अपग्रेड किया गया, ठीक है, और इसका नाम जो था वो चेंज कर दिया गया। इसको क्या बोला गया? प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट का नाम इसको दिया गया था, ठीक है। फिर उन्नीस सौ चौरासी के अंदर 1984 में इस प्रोजेक्ट को फिर और ज़्यादा इंप्रूव या अपग्रेड किया गया और इसका नाम फिर से बदल दिया गया और क्या नाम रखा गया? डायरेक्टरेट ऑफ पल्स रिसर्च इसको बना दिया गया। और इसका मुख्यालय कहाँ पे बनाया गया अभी? कानपुर में इसका मुख्यालय स्थापित किया गया था। एनबीपीजीआर का जो मुख्यालय है, <clears throat> national bureau of plant genetic resources, इसकी फुल फॉर्म भी आपसे पूछ सकते हैं भाई। तो एनपी, एनजी, एनबीपीजीआर का जो मुख्यालय है वो कहाँ पे है? हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है। और नई दिल्ली में भी कहाँ पे है? आई ए आर आई यानी इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट का जो कैंपस है उसमें स्थित है। एनबीपीजीआर ने 1976 यानी 1976 से 1990 के मध्य में, ठीक है, मंसूर के या लेंटिल के 6000 एक्सेशंस या जीवद्रव्य कलेक्शंस या एकत्रण हम लोग बोल सकते हैं, उनको सीरिया व अन्य देशों से भारत में उनका पुनर्स्थापन या इंट्रोडक्शन किया था, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, इंपॉर्टेंट चीज़ है अभी। तो ये था अभी अपना आज का लेक्चर।